2019 का करंट अफेयर्स हम लोग लगभग तैयार कर चुके थे और बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग पढ़ चुके थे। अब क्योंकि सारी परीक्षाएँ स्थगित हो गई हैं या पोस्टपोन्ड हो गई हैं तो हम लोग शुरुआत करते हैं जनवरी से लेकर अप्रैल तक के करंट अफेयर्स की। अब आपको ये लग रहा होगा कि अप्रैल तो अभी ख़त्म नहीं हुआ है तो अप्रैल का मतलब ये है कि जैसे जैसे दिन बीतते जाएँगे हम लोग अप्रैल का करंट अफेयर्स बढ़ाते जाएँगे, क्योंकि ये पहला भाग है और इसमें करीब हंड्रेड के आसपास क्वेश्चंस हैं आपके करंट अफेयर्स के, जिसमें जनवरी से लेकर अप्रैल तक के क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है। अब परीक्षाएँ अभी तो हैं नहीं, कुछ दिन बाद ही होंगी तो हम लोग कोशिश करेंगे कि जैसे जैसे अप्रैल बीतता जाएगा वैसे वैसे उसके क्वेश्चंस भी उसमें इंक्लूड करते जाएँगे। तो ये मेरे खुद के बनाए हुए नोट्स हैं जो इस बीच मैंने तैयारी के लिए बनाए थे, लेकिन सारे एग्ज़ाम्स पोस्टपोन्ड हो चुके हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला आ, पहला पेज पे पहली न्यूज़ है, फिक्की की नई अध्यक्ष। तो ये संगीता रेड्डी बनाई गई हैं फिक्की की नई अध्यक्ष, और फिक्की का फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry. दूसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बाल कांग्रेस के सत्ताईसवें संस्करण की शुरुआत तिरुवनंतपुरम में हुई थी। तीसरा है, अटल किसान मजदूर कैंटीन का उद्घाटन। तो ये हरियाणा सरकार ने किया है, हरियाणा में किया गया है, और इसमें मजदूरों को दस रुपये में भरपेट भोजन की सुविधा दी जाएगी। कुछ प्रमुख त्यौहार हैं जैसे धानु जात्रा, ये उड़ीसा का है, और बाली जात्रा भी उड़ीसा का है। कुछ और त्यौहार हैं जो उड़ीसा के ही हैं, कोणार्क नृत्य महोत्सव, बाली जात्रा, और ये जो बाली जात्रा है, चावल पकने पर, चावल पकने पर कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो नुआखाई। बाली जात्रा, धानु जात्रा ये अभी हाल ही में उड़ीसा में मनाए गए थे, तो इस वजह से ये इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चोरी किए गए मोबाइल को ट्रेस व ब्लॉक करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया ऐप कौन सा है? तो ये है C E I R. C E I R, इसका फुल फॉर्म क्या है? सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर। और मोबाइल से रिलेटेड ही है, आपने सुना भी होगा I M E I number, mobile के जो पीछे होता है बैटरी के नीचे, और उसी से ट्रेस किया जाता है मोबाइल को कि कहाँ पे है कहाँ पे नहीं। काफ़ी हेल्प मिलती है इस नंबर से, तो इसका फुल फॉर्म भी जानना ज़रूरी है, इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी। ठीक है। रेलवे सुरक्षा बल का परिवर्तित नाम भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा। और अगला है, दृष्टिबाधित लोगों के लिए आरबीआई द्वारा शुरू किया गया ऐप कौन सा है, उसका नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है मनी। मनी का फुल फॉर्म भी जानना ज़रूरी है, मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर। इससे क्या होता है, ऐप के सामने नोट आप रखेंगे तो ऐप आपको बताएगा कि ये कितने का नोट है।
आगे बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन पे। वर्ष 2022 में मेघालय में प्रस्तावित उनतालीसवें उनतालीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर क्या है? तो ये क्लाउडेड तेंदुआ है। ये बिल्ली जैसा होता है क्लाउडेड तेंदुआ, और इसी को शुभंकर रखा गया है। उधर ही हिमालय और हिमालय, मेघालय और उस क्षेत्र में ये पाया जाता है क्लाउडेड तेंदुआ। प्रो कबड्डी लीग 2019 की विजेता ये बंगाल वॉरियर्स जीती थी प्रो कबड्डी लीग, और दिल्ली से इसका मुकाबला हुआ था। बहुत ही अच्छा मुकाबला था, लेकिन बहुत ही चमत्कारिक प्रदर्शन करते हुए इसको बंगाल वॉरियर्स ने जीत लिया था, जबकि उम्मीद थी कि दिल्ली ही जीतेगी क्योंकि उसका परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन था। दसवां क्वेश्चन है, दक्षिण कोरिया के द्वारा मेजबानी के नाम वापस लेने के बाद कौन सा देश 2023 एशिया कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी करेगा? तो ये करेगा चीन। ग्यारहवां है, राष्ट्रीय बैडमिंटन कोच पुलेला गोपीचंद को किस संस्थान द्वारा डॉक्टरेट की मानद उपाधि दी गई है? तो ये आईआईटी कानपुर द्वारा दी गई है। बहुत ही प्रसिद्ध कोच हैं पुलेला गोपीचंद। आगे बढ़ते हैं, भारत के रोहित शर्मा ने क्रिकेट विश्व कप 2019 में किसी एक विश्व कप में सर्वाधिक पाँच शतक लगाए थे, और इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा था? तो कुमार संगकारा का। कुमार संगकारा ने शायद चार शतक लगाए हैं एक विश्व कप में, तो उन्हीं का रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा है पाँच शतक लगाकर। अभिनंदन योजना, अपोनार अपोन घर योजना, ये सब असम सरकार द्वारा शुरू की गई योजनाएँ हैं। अभिनंदन योजना और अपोनार अपोन घर योजना। फिर अगला है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए दामिनी ऐप किस सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य कौन सा था? नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य केरल बना था। सोलहवां है, प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन नई दिल्ली का परिवर्तित नाम क्या है अब? तो ये कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट स्टेशन। नेक्स्ट है सत्रह, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 गुवाहाटी असम में होंगे और ये तीसरा संस्करण। शुभंकर इसका जय और विजय, और इसमें दो नए खेल शामिल किए गए हैं, साइकिलिंग और लॉन बॉल्स। तो याद रखना, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 की बात हो रही है, गुवाहाटी असम में संपन्न हुए। तीसरा संस्करण, शुभंकर इनका जय और विजय, और इसमें दो नए खेल शामिल किए गए, साइकिलिंग और लॉन बॉल्स। अब इसके अलावा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स भी होता है।
ये है यूथ गेम्स 2020 और ये है यूनिवर्सिटी गेम्स 2020। तो यूनिवर्सिटी गेम्स 2020 का पहला संस्करण इस बार हुआ है और ये उड़ीसा, भुवनेश्वर उड़ीसा में हुआ है। ये युवा एवं खेल मंत्रालय द्वारा संचालित किया गया है। अगला है क्रिकेट के आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किए जाने वाले भारत के छठे क्रिकेटर कौन हैं? तो ये हैं सचिन तेंदुलकर। उन्नीसवां है 28 फरवरी 2020 विज्ञान दिवस की थीम विज्ञान में महिलाएँ, ये थी विज्ञान दिवस की थीम। अगला है नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो ये अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में किया गया था। अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में किया गया था और इस स्टेडियम ने इसी के साथ एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है सबसे बड़े स्टेडियम होने का, जहाँ पे सबसे ज़्यादा दर्शक बैठ सकते हैं। नेक्स्ट है इसरो किस नाम से गगनयान मिशन में एक अर्धमानव महिला रोबोट को अंतरिक्ष में भेजने का वीडियो जारी किया है इसरो ने? तो ये नाम होगा इसका व्योम मित्र। इसरो की नवगठित वाणिज्यिक इकाई new space India limited NSIL का अध्यक्ष किसे नामित किया गया है? तो जी नारायणन को इसका अध्यक्ष नामित किया गया है। देश के पहले तैरते घाट या फ्लोटिंग जट्टी का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो ये मंडोवा नदी पर वास्को गोवा में किया गया है। देश के पहले तैरते घाट या फ्लोटिंग जट्टी का उद्घाटन गोवा में किया गया है। नेक्स्ट है भारतीय अधिवक्ता जिन्हें इंग्लैंड और वेल्स की अदालतों के लिए ब्रिटेन की महारानी का अधिवक्ता नियुक्त किया गया है। तो इंडिया के बहुत प्रसिद्ध वकील हैं हरीश साल्वे, इनको इंग्लैंड और वेल्स की अदालतों में चुना गया है। फ्लेमिंगो फेस्टिवल कहाँ का है? तो फ्लेमिंगो फेस्टिवल आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। पुलिकट झील व नेल्लापट्टू पक्षी विहार में इसका आयोजन किया जाता है। तो पुलिकट झील आपको पता होगी और नेल्लोपट्टी नेल्लापट्टू पक्षी विहार, ये दोनों आंध्र प्रदेश में है और इनका उद्घाटन यहीं पे किया जाता है। अगला है मकर विलक्कू महोत्सव। तो मकर विलक्कू महोत्सव केरल में मनाया जाता है। अगला है the Renaissance man, the man में many facets of Arun Jaitley, ये फेसेट्स लिखा हुआ है, थोड़ा स्पीड में लिख दिया इसलिए समझ में नहीं आ रहा था। The Renaissance man the many facets of Arun Jaitley, तो इस पुस्तक के लेखक हैं दीपा वेंकट और मुप्पावराप हर्षवर्धन।
बहुत इंपॉर्टेंट ये किताब है। रीफ टॉक्सिक सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश तो ये पलाऊ देश है। पलाऊ देश बन गया है पहला देश जिसने सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, इसको याद रखना। पहला देश कौन सा है? पलाऊ। बंगलौर में आयोजन भारतीय विज्ञान कांग्रेस 107वें संस्करण का जो आयोजन हुआ था वो भारतीय विज्ञान कांग्रेस का ये बंगलुरु में हुआ था। और यहीं पर, और इसकी थीम क्या थी? Science and technology S and T, science and technology rural development, विज्ञान और प्रौद्योगिकी ग्रामीण विकास, इसकी थीम थी भारतीय विज्ञान कांग्रेस की 107वें संस्करण की। यहीं पर किसान विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया गया और यहीं पर आयोजन हुआ है महिला विज्ञान कांग्रेस का। नेक्स्ट है, ये कृषि भूमि को कृषि भूमि को पट्टे पर देने की नीति तैयार करने वाला देश का पहला राज्य, तो ये उत्तराखंड बन गया है ऐसा राज्य जो कृषि को पट्टे पर देगा। 25 जनवरी राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया और इस बार की जो थीम थी वो थी electoral literacy for stronger democracy. Next है, जंगली जानवरों के प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर तेरहवें सम्मेलन कॉप थर्टीन का आयोजन गांधीनगर गुजरात में किया गया था। जंगली जानवरों के प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर कॉप थर्टीन का आयोजन गांधीनगर गुजरात में, और इसकी थीम थी इस उपग्रह को जोड़ने वाली प्रवासी प्रजातियों का स्वागत है। फिर नेक्स्ट है, देश के पहले एनिमल वॉर मेमोरियल जानवरों के लिए युद्ध स्मारक का निर्माण कहाँ पे किया जा रहा है? तो ये मेरठ उत्तर प्रदेश में इसका निर्माण किया जाएगा। बायो एशिया समिट 2020 इसका उद्घाटन भी हैदराबाद तेलंगाना में किया गया है। अगला है, देश का पहला सिंगल यूज़ प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नई दिल्ली बना है। देश का पहला सिंगल यूज़ प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा तो ये बना है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नई दिल्ली। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। देश की पहली सुपर फैब लैब का उद्घाटन कोच्चि केरल में किया गया। भारत के पहले ई कचरा क्लिनिक का उद्घाटन भोपाल मध्य प्रदेश में, तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। पहला ई कचरा क्लिनिक, यहाँ पे जितना इलेक्ट्रॉनिक कचरा होगा उसको इकट्ठा करके उसका जो भी है रिसाइकल या और कहीं पे जहाँ पे यूज़ हो सकता है ये किया जाएगा, तो ये खोला गया है भोपाल मध्य प्रदेश में। फिर है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, बहुत ज़्यादा चर्चा में था और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें 2020 में भारत की रैंकिंग चौरासीवीं एटी फोर्थ है और पहली रैंक पे जिसका पासपोर्ट है वो देश है जापान और अंतिम स्थान पर है नाइजीरिया, जिसका पासपोर्ट सबसे कमज़ोर माना जाता है।
राम जन्मभूमि क्षेत्र ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो महंत नृत्य गोपाल दास को बनाया गया है। चालीसवां क्वेश्चन है, निजी क्षेत्र की पहली ट्रेन जो पहली तेजस एक्सप्रेस के नाम से निजी ट्रेन चलाई गई है, वो चलाई गई है लखनऊ और दिल्ली के बीच में। पहली ट्रेन लखनऊ और दिल्ली के बीच में चलाई गई है। फिर इसी नाम से दूसरी ट्रेन चलाई गई है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में। और अभी हाल ही में तीसरी निजी ट्रेन चलाई गई है महाकाल एक्सप्रेस के नाम से, और ये वाराणसी से उज्जैन होते हुए इंदौर तक चलाई गई है। वाराणसी से उज्जैन होते हुए इंदौर तक चलाई गई है तीसरी निजी ट्रेन, जिसका नाम है Mahakal express. Forty one question है, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष सुरेश चंद्र शर्मा। लाई हरोबा त्यौहार ये मैती समुदाय द्वारा मनाया जाता है त्रिपुरा में, और त्रिपुरा के और भी कई सारे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट त्यौहार हैं, पिछले भी भाग में मैंने बताया था, लेकिन यहाँ भी आप इम्पोर्टेंट वाले जान लीजिए। नीर महल जल उत्सव, खर्ची पूजा उत्सव, और इसकी त्रिपुरा की राजधानी कहाँ पे है? अगरतला में। विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो चार जनवरी को मनाया जाता है। अगला है, खादी एवं ग्रामीण उद्योग आयोग ने पहले रेशम प्रसंस्करण संयंत्र की स्थापना कहाँ पे की है? तो ये है गुजरात में इन्होंने इसकी स्थापना की है। दे पहले रेशम प्रसंस्करण संयंत्र की स्थापना। मालवत पूर्णा छः महाद्वीपों की सबसे ऊँची चोटियों पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली व सबसे कम उम्र की आदिवासी महिला बनी। ये हैं कहाँ की? तेलंगाना की हैं। भारत के पहले कछुआ पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन बिहार में किया गया। भारत का पहला स्मॉग टावर नई दिल्ली में किया गया, जो जिसकी ऊंचाई 20 फीट है। ए के टू हंड्रेड थ्री या A K two zero three assault rifle किस देश से मंगाई गई है भारत में? तो ये रूस से मंगाई गई है। दशक का सर्वश्रेष्ठ शब्द दे को कहा गया है, टी एच ई वाई, इसको दशक का सर्वश्रेष्ठ शब्द माना गया है। एशिया प्रशांत ड्रोसोफिला सम्मेलन ये पुणे में किया गया। ड्रोसोफिला सम्मेलन पुणे में किया गया है। उन्नीसवें एशियाई खेल 2022, उन्नीसवें एशियाई खेल 2022 में होंगे और ये चीन के हांगझो शहर में प्रस्तावित हैं। इसका शुभंकर जो है वो तीन रोबोट हैं जिन्हें सामूहिक रूप से स्मार्ट ट्रिपल कहा जाता है और इनके नाम हैं कांग कोंग, लियान लियन और चेन चेन। ठीक है, इनके नाम हैं कांग कोंग, लियान लियन और चेन चेन।
विश्व वन्य जीव दिवस, विश्व वन्य जीव दिवस तीन मार्च को मनाया जाता है और इसका जो थीम था पृथ्वी पर सभी जीवन को बनाए रखना, पृथ्वी पर सभी जीवन को बनाए रखना इसका थीम था और ये मनाया जाता है तीन मार्च को। फिर राष्ट्रीय समुद्री दिवस पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है। 2020 में इसकी थीम थी I am generation equality realising women's right. मैं जनरेशन इक्वलिटी हूँ, महिलाओं के अधिकारों को महसूस कर रही हूँ। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस ये 15 मार्च को मनाया जाता है और 2020 की जो थीम थी वो थी द सस्टेनेबल कंज्यूमर, सतत ग्राहक। और एक और मनाया जाता है राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण दिवस, ये विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को है और राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण दिवस हम लोगों ने मनाया था 24 दिसंबर को। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है और इसका जो थीम था वो था हैप्पीनेस फॉर ऑल टुगेदर। विश्व गौरैया दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है, विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है 20 मार्च को और इसका जो थीम था इस बार का 2020 का वो था I love sparrows. Next है दुनिया का पहला dark sky nation, dark sky nation New Ireland और ये प्रशांत महासागर में है और न्यू आइलैंड की जो राजधानी है वो है अलोफी। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। स्काई, डार्क स्काई नेशन का मतलब है जिम्मेदार प्रकाश नीति के लिए जिनको जाना जाता है, रात में स्वाभाविक रूप से जहाँ पे अंधेरा कर दिया जाता है लाइट्स वगैरह ऑफ करके, तो इसको डार्क स्काई नेशन का नाम दिया गया है हाल ही में न्यू आइलैंड। अब इसमें आपको सारी बातें याद रखनी है, यानी न्यू आइलैंड की राजधानी क्या है, अलोफी, और ये किस महासागर में स्थित है, तो ये प्रशांत महासागर में स्थित है। ये दोनों चीज़ें ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस या विश्व वानिकी दिवस मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो इसको भी आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस या विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है और 2020 की जो थीम थी वो थी वन और जैव विविधता, फॉरेस्ट एंड बायोडाइवर्सिटी। विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को, ये भी इम्पोर्टेंट है। और 2020 की जो थीम थी वाटर एंड क्लाइमेट चेंज, जल और जलवायु परिवर्तन। फिर अगला है विश्व तपेदिक दिवस यानी टीबी दिवस यानी ट्यूबरक्लोसिस दिवस, तो ये 24 मार्च को मनाया जाता है और इस बार की जो थीम थी it's time to end TB, यह टीबी ख़त्म करने का समय है, तो ये इसकी थीम थी। फिर नेक्स्ट है भारतीय रेलवे में अपना पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील कहाँ पे खोला है, तो ये आसनसोल पश्चिम बंगाल में खोला है। अब अभी तक आप लोगों ने 107 में विज्ञान कांग्रेस के बारे में सुना था, वो हुआ था बेंगलुरु में और ये 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस ये पुणे महाराष्ट्र में हुआ। नेक्स्ट है चापरकूट, चापचर कूट त्यौहार, ये मिजोरम में मनाया जाता है। चापचर कूट त्यौहार मिजोरम में मनाया जाता है। क्रिकेट के डकवर्थ लुईस नियम के प्रतिपादक टोनी लुईस का निधन हो गया है। तो ये पूछा जा सकता है, टोनी लुईस जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो आप बता सकते हैं क्रिकेट से संबंधित थे। इन्होंने क्रिकेट में एक महत्वपूर्ण नियम डकवर्थ लुईस का प्रतिपादन किया था। और इसमें क्या होता है, जैसे बारिश वगैरह हो जाती है तो कुछ अपना ये स्केलिंग या कुछ एल्गोरिथम बिठा के और जीत हार का फैसला इसके थ्रू किया जाता है, डकवर्थ लुईस के थ्रू। दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का निर्माण कहाँ पे किया गया है? तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हैदराबाद में किया गया है। संप्रीति सैन्य अभ्यास 2020 ये मेघालय में किया जाएगा और ये होता है भारत और बांग्लादेश के बीच में। गुलमकई के निदेशक अमजद खान हैं। गुलमकई एक मूवी का नाम है और ये मालाला यूसुफजई पर आधारित है। गणतंत्र दिवस के समापन पर आयोजित कार्यक्रम बीटिंग द रिट्रीट नाम से किया जाता है। मतलब गणतंत्र दिवस का जब समापन होता है तो समापन पर एक कार्यक्रम किया जाता है। उस कार्यक्रम का एक खास नाम है जिसको कहा जाता है बीटिंग द रिट्रीट. नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस 24 जनवरी। उत्तर प्रदेश का जो स्थापना दिवस है वो 24 जनवरी है, इस साल भी मनाया गया है। नेक्स्ट है सीएम सीएम कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, ये शुरू की गई है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा और इसमें पाँच लाख का बीमा किसान के लिए किया जाता है। फीबा जो बास्केटबॉल के लिए फेमस है, जो संस्था है, वह इसका मुख्यालय कहाँ पे है? <clears throat> इसका मुख्यालय है मी स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है तिहत्तर विश्व आर्थिक मंच के प्रमुख कौन है? Cloud Klaus Schwab. Klaus Schwab इसके विश्व आर्थिक मंच यानी आईएमएफ के प्रमुख हैं। ऑपरेशन संजीवनी के अंतर्गत 6.2 मिलियन टन दवाएँ मालदीव को अभी भेजी गई हैं। अभी ये जल्दी की यही खबर है। इंडियन एयरफोर्स के द्वारा ऑपरेशन संजीवनी के अंतर्गत 6.2 मिलियन टन दवाएँ मालदीव माले को भेजी गई हैं। और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं, मालदीव की राजधानी माले है और राष्ट्रपति यहाँ के हैं इब्राहिम मोहम्मद सालेह। राजकुमारी मारिया टेरेसा स्पेन की हैं, जो कोविड 19 से मरने वाली प्रथम शाही व्यक्ति हैं। 76 है जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन कॉप 26 ग्लासगो स्कॉटलैंड में होना था, लेकिन ये स्थगित कर दिया गया है। कॉप 26।
ग्लासगो स्कॉटलैंड में प्रस्तावित था, इसको कोविड नाइन्टीन की वजह से स्थगित कर दिया गया है। अगला है, भारत सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर में दो एम्स और नौ मेडिकल कॉलेज खोलने को मंजूरी दी गई है। तो अब धारा 370 हटने के बाद थोड़ा सा डेवलपमेंट में ध्यान दिया जा रहा है कि कम से कम वहाँ के लोगों की थोड़ा सा थिंकिंग चेंज हो। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर में दो एम्स और नौ मेडिकल कॉलेज को मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट है, नॉर्थ मैसिडोनिया आधिकारिक रूप से नाटो का तीसवां सदस्य बना है। तो ये आपको याद रखना है कि नाटो का तीसवां सदस्य कौन बना है, नॉर्थ मैसिडोनिया। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो इनका नाम आपको पता ही होगा, शक्तिकांत दास है। A I I B Asian Infrastructure Investment Bank, इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय बीजिंग में है और इसके अध्यक्ष जिन लिकुन है। इसके अध्यक्ष इस समय हैं जिन लिकुन। एडीबी का फुल फॉर्म क्या है? Asian development bank. इसका मुख्यालय है मांडालुयोंग फिलीपींस में, या आ, हम लोग कह देते हैं मनीला फिलीपींस में इसका मुख्यालय है, तो वो भी सही है। अध्यक्ष इसके हैं मत्सा मसात्सुगु ओसाकावा, मसात्सुगु असाकावा, ठीक है, बड़े अजीब गरीब नाम होते हैं। तो ए आई आई बी का मुख्यालय बीजिंग में है और यहाँ पे आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं मुख्यालय इसका ए आई आई बी का बीजिंग में है और अध्यक्ष इसके जिन लिकुन हैं। ए डी बी का मुख्यालय मनीला फिलीपींस या मांडालुयोंग जगह का नाम है जहाँ पे ये है, तो मांडालुयोंग फिलीपींस में है और ए डी बी के जो अध्यक्ष हैं वो हैं मसात्सुगु असाकावा। नेक्स्ट है, भारत में तीन रेल कोच फैक्ट्रीज हैं। इंटीग्रल रेल कोच फैक्ट्री जो चेन्नई में है, रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला में है, मॉडर्न रेल कोच फैक्ट्री ये रायबरेली में है। तो ये ही तीन पूरे इंडिया में फेमस हैं और इनके नाम आपको याद रखने हैं कि रेल कोच फैक्ट्री कहाँ कहाँ पे हैं। तो integral rail coach factory Chennai में है, रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला में है और modern rail coach factory Raebareli में है। किस महान बास्केटबॉल खिलाड़ी को अमेरिका के Naismith basketball hall of fame में शामिल किया गया है? तो कोबे ब्रायंट, जिनको ब्लैक माम्बा के नाम से जाना जाता था, इनको शामिल किया गया है। और इसका मेन कारण ये है कि इनकी एक विमान दुर्घटना में मौत हो गई थी, जो अमेरिका के बहुत अच्छे प्लेयर थे बास्केटबॉल के, तो इस वजह से इनको Naismith basketball hall of fame में शामिल किया गया है, कोबे ब्रायंट।
तो ये आपको बहुत ही ज़रूरी है याद रखना, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। कोबे ब्रायंट का नाम आपको पता होना चाहिए। इनका उपनाम जो फेमस था आपस में लोगों में, वो था ब्लैक माम्बा। और ये किस खेल से संबंधित थे? तो ये बास्केटबॉल के खिलाड़ी थे। पेटा या पीटा जो भी आप कहते हो, पीटा इंडिया द्वारा hero to animals award, hero to animals award Orissa के सीएम नवीन पटनायक को दिया गया है। और इसका मेन कारण ये है कि जब से ये लॉकडाउन शुरू हुआ है तो इन्होंने पाँच पाँच से छः लाख रुपए मतलब अपनी निधि से जो वहाँ के जानवर होते हैं, उड़ीसा के लोकल या उड़ीसा में कह लीजिए जो भी जानवर घुमंतु टाइप के होते हैं, उनके खाने पीने की व्यवस्था के लिए इन्होंने पाँच से छः लाख रुपए रिलीज़ किए थे। इस वजह से इनको पीटा ने, जो एक जानवरों की संस्था है, तो उसके द्वारा इनको हीरो टू एनिमल्स अवार्ड दिया गया है। अगला है शांति व विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को मनाया जाता है। शांति व विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को मनाया जाता है। अब 2020 ओलंपिक 2021 तक के लिए पोस्टपोन कर दिए गए हैं। 2020 में होना था ओलंपिक, लेकिन अब ये एक साल के लिए कर दिया गया है पोस्टपोन। 2022 का जो शीत ओलंपिक है वो चीन के बीजिंग में प्रस्तावित है। 2024 का ग्रीष्म ओलंपिक जो है वो पेरिस में प्रस्तावित है। तो ये अभी आगे की बातें हैं। 6 अप्रैल को इस साल, इसी 6 अप्रैल को महावीर स्वामी की जयंती मनाई गई, जो जैन धर्म के चौबीसवें या कह लीजिए अंतिम तीर्थंकर थे। ठीक है, चौबीसवें या अंतिम तीर्थंकर थे और इनका जो चिन्ह था वो था सिंह या शेर। अब ये जो 6 अप्रैल की डेट है ये हर साल फिक्स नहीं होती है, ये चैत्र माह के तेरहवें दिन प्रत्येक वर्ष मनाई जाती है। ऐसा जैन धर्म के हिसाब से है। और किताबों में 6 अप्रैल आपको मिलेगा इस साल का, क्योंकि इस साल ये 6 अप्रैल को मनाया गया है। और ऐसे नॉर्मली जैन ग्रंथ के अनुसार या जैन धर्म के अनुसार चैत्र माह के तेरहवें दिन इसको मनाया जाता है। उस दिन कोई भी डेट पड़ सकती है। तो इनका जन्म, इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि अभी इनका मनाया गया है जयंती, तो इनके बारे में जानकारी होनी ज़रूरी है। जन्म इनका हुआ था पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में वैशाली के कुंडलवन या कुंडग्राम में। कई नाम अलग-अलग जगहों पे मिलते हैं, नाम एक ही है, बस उसके अलग-अलग और नाम दिए गए हैं या रखे गए हैं। तो वैशाली के कुंडलवन या कुंडलग्राम या कुंडग्राम में इनका जन्म हुआ था पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में। पहले तीन तीर्थंकर की बात करें तो जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव, जिनका चिन्ह था बैल। इनका जन्म जैन समाज द्वारा कल्याणक पर्व के रूप में मनाया जाता है। तो ऋषभदेव ये महावीर स्वामी का जन्म इन, इसको कहा जाता है कल्याणक पर्व के रूप में इसको मनाया जाता है। तेईसवें जो तीर्थंकर थे वे थे पार्श्वनाथ और इनका जो चिन्ह था वो था सर्प। तो यही तीन मेनली आपको याद रखने हैं। एक तो पहले जिनको ऋषभदेव कहा जाता था या आदिनाथ भी इनको कहा जाता था। ऋषभदेव का चिन्ह था बैल, फिर उसके बाद तेईसवें आपको आने चाहिए। तेईसवें थे पार्श्वनाथ जिनका चिन्ह था सर्प, और चौबीसवें यानी अंतिम थे महावीर स्वामी जो चौबीसवें तीर्थंकर थे और इनका चिन्ह था सिंह। ठीक है, सिंह या शेर। तो यही तीन आपको एकदम रटे होने चाहिए जैन धर्म के तीर्थंकरों के बारे में। पोषण अभियान के समग्र कार्यान्वयन के लिए आंध्र प्रदेश देश में देश में प्रथम है। पोषण अभियान के समग्र कार्यान्वयन के मामले में आंध्र प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर है। भोटी भाषा ये तिब्बती भाषाओं पर आधारित है और ये लद्दाख में बोली जाती है। तो ये अभी हाल ही में चर्चा में थी भोटी भाषा। तो ये तिब्बती भाषाओं का एक समूह कह सकते हैं। कई भाषाएँ मिलकर भोटी भाषा कहलाती हैं और ये वर्तमान में लद्दाख में बोली जाती हैं क्योंकि लद्दाख लगभग टच करता है वहाँ से। देश की पहली अंतर शहर या इंटरसिटी कह सकते हैं, एक शहर से एक शहर से दूसरे शहर इलेक्ट्रिक बस सेवा मुंबई और थाने के बीच में शुरू की गई है। किसके किसके बीच में शुरू की गई है? मुंबई और थाने के बीच में शुरू की गई है। आगे बढ़ते हैं, देश के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat को बनाया गया है और ये एक फोर स्टार पद है। इसमें चार स्टार होंगे। पाँच स्टार बनाने की बात इसमें पहले हो रही थी, लेकिन पाँच स्टार नहीं बनाया गया क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि अगर किसी भी इस तरह के पद वाले इंसान के अंदर तीनों सेनाओं की शक्तियाँ इंक्लूड हो जाएँगी तो हो सकता है वह सरकार का भी तख्ता पलट कर दे। और जैसे पाकिस्तान में बहुत बार हो चुका है, हमारे पड़ोसी देशों में बहुत ज़्यादा बार हो चुका है ऐसा कि जब आर्मी का चीफ ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है तो वो सरकार का ही तख्ता पलट करके खुद ही शासक बन जाता है। तो इस वजह से जनरल बिपिन रावत को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया गया है, लेकिन इन चीज़ों को ध्यान में रख के कि इनके पास इतनी शक्तियाँ ना आ जाएँ कि ये बाद में फिर सरकार का तख्ता पलट कर दें। स्पेशली ये तीनों सेनाओं के बीच में सामंजस्य बैठाने के लिए ये पद बनाया गया है, क्योंकि कारगिल का जब युद्ध हुआ था तो उसमें ये महसूस किया गया था कि आर्मी और एयरफोर्स के बीच में अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं था, जिसकी वजह से युद्ध में शुरुआती दौर में थोड़ी सी समस्याएँ आई थीं और तभी एक कारगिल कमेटी बनाई गई थी और उसने इसकी रिकमेंडेशन सबसे पहले की थी। उसके बाद दो तीन समितियाँ और भी बनाई गईं जिन्होंने इसकी सिफारिश की और अब जाके ये पद बन पाया है इंडिया में। और कुछ देशों में पहले से भी हैं, जैसे अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन वगैरह में नाम इसका कुछ और है और ये पद पहले से वहाँ पे है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत कुछ प्रतिबंधों के साथ उच्चतम न्यायालय ने इंटरनेट के उपयोग को मौलिक अधिकार घोषित किया है? तो अनुच्छेद उन्नीस एक के अनुसार इंटरनेट उपयोग के अधिकार को भी मौलिक अधिकार घोषित किया गया है, लेकिन इसमें भी कुछ प्रतिबंधों के साथ। पहला भारत अफ्रीका रक्षा कॉन्क्लेव, ये क्योंकि यूपी की न्यूज़ है इसलिए इम्पोर्टेंट हो सकती है यूपी के एग्ज़ाम्स के लिए, लखनऊ में ही ये हुआ है पहला भारत अफ्रीका रक्षा कॉन्क्लेव। नेक्स्ट है एससीओ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन द्वारा दुनिया के आठ अजूबों में शामिल किया गया है स्टैचू ऑफ यूनिटी, जिसकी ऊंचाई एक सौ बयासी मीटर है और ये गुजरात के केवड़िया केवड़िया क्षेत्र में ये बनाया गया है। केवटिया या केवड़िया, जो भी आपको सुविधाजनक लगे, अलग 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 जगहों पे अलग अलग नाम है। तो केवटिया गुजरात में एक जगह है जहाँ पे इसको बनाया गया है। Statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel ji की प्रतिमा है जो एक सौ बयासी मीटर ऊंची है। गुजराती पटोला साड़ियों के निर्माण के लिए देश का पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है सुरेंद्र नगर में। नेक्स्ट है, एक जनवरी 2020 को देश के 28वें थल सेना अध्यक्ष बनाए गए हैं। जब जनरल विपिन रावत रिटायर हुए तो बनाए गए हैं मनोज मुकुंद नरवाने थल सेना अध्यक्ष। अट्ठानबे क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री विरासत संग्रहालय कहाँ पे बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा लोथल में। और लोथल इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता में गोदीवाड़ा यानी बंदरगाह के जो प्रमाण हैं वो यहाँ से मिले थे लोथल में। तो ये न्यूज़ इसलिए इम्पोर्टेंट है, हो सकता है आपसे क्वेश्चन सीधे सीधे पूछ लिया जाए कि हाल ही में लोथल चर्चा में रहा किस वजह से, और एक ऑप्शन आपको ये भी मिल जाएगा कि भारत के भारत का जो पहला राष्ट्रीय समुद्री विरासत संग्रहालय है वो यहीं पे बनाया जा रहा है लोथल में, और ये भारत और पुर्तगाल के सहयोग से बनाया जाएगा। मेनली इसका उद्देश्य है समुद्री अध्ययन, समुद्री पुरातत्व को बढ़ावा देने के लिए इसका निर्माण किया जा रहा है।
फिर नेक्स्ट है वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020, इसमें भारत की रैंक है चालीसवीं और कुल इसमें तिरपन देशों को शामिल किया गया था। सौवां नंबर है यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट में भारत की रैंक एक सौ उनतीसवीं है। यूएनडीपी जारी करता है, आपको दोनों चीज़ें याद रखनी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020, इसमें भारत की रैंक चालीसवीं है और ये मानव विकास सूचकांक कई बार ये सीधे सीधे पूछा गया है कि कौन जारी करता है, तो ये यूएनडीपी जारी करता है और इसमें भारत की रैंक इस बार है एक सौ उनतीसवीं। वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक रिपोर्ट 2019 में भारत की रैंक इक्यावनवीं है। कोरोना वायरस से शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो कोरोना वायरस से फेफड़े प्रभावित होते हैं मेनली, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है और अगर इम्यून सिस्टम आपका कमज़ोर है तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है। लेकिन बहुत ही कमज़ोर इम्यून सिस्टम होता है तभी ऐसा होता है। इम्यून सिस्टम अगर आपका ठीक है तो आप सर्वाइव कर जाएंगे। कोरोना वायरस से लड़ाई के लिए केंद्र सरकार ने लोक सेवा के अधिकारियों के सहयोग के लिए किस पहल की शुरुआत की है? तो इसका नाम रखा है केंद्र सरकार ने करुणा और इसका फुल फॉर्म है civil services association reach to support in natural disaster. तो ये लोक सेवा के अधिकारियों के सहयोग के लिए पहल शुरू की गई है करुणा नाम से और इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, civil services association reach to support in natural disaster. राष्ट्रीय समुद्री दिवस पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। बांग्लादेश का नया नारा कौन सा है? जॉय बांग्ला। तो जय बांग्ला को हो सकता है वहाँ पे बोला जाता होगा जॉय बांग्ला, तो ये बांग्लादेश का नया नारा होगा। अमिताभ राय समिति, ये जेल सुधारों से संबंधित थी, ये आपको याद रखना है। अमिताभ राय समिति जेल सुधारों से संबंधित थी। अब आईक्यू एयर एवं ग्रीन पीस द्वारा वैश्विक गुणवत्ता रिपोर्ट जारी की गई है 2019 में। इसमें ये केवल पीएम 2.5 कणों पर आधारित है, तो कई तरह के कण होते हैं, तो पीएम 2.5 बारीक कणों, बारीक कण होते हैं जिनके प्रदूषण पर आधारित है आईक्यू एयर रिपोर्ट। इसमें बांग्लादेश सबसे अधिक पीएम 2.5 प्रदूषित राष्ट्र, सबसे अधिक प्रदूषित राष्ट्र इस मामले में, वायु प्रदूषण के मामले में है बांग्लादेश, और स्पेशली पीएम 2.5। भारत का इसमें पांचवा स्थान है। भारत के 21 शहर, टॉप 30 शहरों में भारत के 21 शहर शामिल हैं। मतलब अगर टॉप की 30 शहरों की लिस्ट देखी जाए तो उसमें भारत के 21 शहर हैं शामिल।
जो कि बड़े शर्म की बात है वैश्विक स्तर पर कि इतना ज़्यादा प्रदूषण अपने इंडिया में हो रहा है। अभी तो खैर कोविड नाइन्टीन की वजह से, लॉकडाउन की वजह से अब पोल्यूशन काफ़ी हद तक कम हो गया है। विश्व में सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में उत्तर प्रदेश का गाज़ियाबाद प्रथम स्थान पे है। तो इस लिस्ट में आईक्यू एयर इंडेक्स में गाज़ियाबाद नंबर वन पे है। दिल्ली विश्व में सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी है। अगर राजधानी की बात की जाए तो दिल्ली सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी, तो इस वजह से आरबीआई का स्थापना दिवस एक अप्रैल को मनाया जाता है। और इसकी जब शुरुआती दौर में स्थापना हुई थी तो ये कोलकाता में हुई थी और उन्नीस सौ सैंतीस में इसको स्थानांतरित किया गया था मुंबई में। ठीक है, शुरुआत में आरबीआई की स्थापना कोलकाता में हुई थी और बाद में इसका स्थानांतरण मुंबई में उन्नीस सौ सैंतीस में, यानी दो साल बाद किया गया था। उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया। आरबीआई का लेखा वर्ष एक जुलाई से लेकर तीस जून तक होता है, यानी इनका जो फाइनेंशियल ईयर है, लेखा वर्ष है, वो एक जुलाई से शुरू होता है। वित्तीय वर्ष एक अप, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है। तो अभी चर्चा चल रही है कि इसके आरबीआई के भी लेखा वर्ष को एक अप्रैल से ही शुरू किया जाए। दीपिका पादुकोण को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा क्रिस्टल अवार्ड प्रदान किया गया है। वरिष्ठ कृषि वैज्ञानिक चिंतला गोविंदा को नाबार्ड के अगले अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। चिंतला गोविंदा, ठीक है, ये नाबार्ड के अगले अध्यक्ष होंगे चिंतला गोविंदा। राष्ट्रीय फॉरेंसिक साइंसेज बिल लोकसभा में पेश किया गया है और इसकी स्थापना गांधीनगर में किए जाने का प्रस्ताव है। तो ये थे आपके जनवरी से लेके अप्रैल तक के 111 क्वेश्चन। अभी और भी क्वेश्चंस इसमें शामिल होंगे और मैं कोशिश करूँगा जो 2019 के जितने भी क्वेश्चंस थे उनमें से जो केवल इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको भी इनमें शामिल करके और उस, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा पोस्टपोन्ड हो गए हैं तो अब आ, उसके सारे क्वेश्चन इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं रह गए होंगे। हालांकि पूछा तो कुछ भी जा सकता है। तो मैं एक बार फिर से कोशिश करूँगा 2019 के भी जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनका रिवीजन हम लोग आगे के भाग में कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching.